केहू न काम आई तब राम काम आई हैं। सब नेता जो जहां अच्छे कर रहे हैं, व्यक्तिगत रूप से तो मैं मोदी जी का प्रशंसक हूं। क्या मैंने कभी झूठ बोला या किसी से छुपाया कि मैं राजनीति में जाना चाहता था? नहीं। मैंने अनाउंस किया कि मैंने वीआरएस लिया, अनाउंस किया कि वीआरएस लिया, पॉलिटिक्स ज्वाइन किया, अनाउंस करके ज्वाइन किया, राजनीति में जाना चाहता हूं, अनाउंस किया कि जाना चाहता हूं, एमएलए एमपी बनना चाहता हूं, अनाउंस किया कि बनना चाहता हूं। मैंने कुछ छुपा के तो नहीं किया। अब मुझे सफलता नहीं मिली, इसमें मैं, मैं मेरा क्या दोष है?
इस वक्त हम London में हैं और हमारे साथ मौजूद हैं बिहार के पूर्व डीजीपी गुप्तेश्वर पांडे जी, जिनकी पहचान अब बदल गई है और आप हो गए हैं स्वामी गुप्तेश्वर पांडे जी। जिंदगी में इतना बड़ा बदलाव आया है क्योंकि इसके पहले जब भी मैंने इनका इंटरव्यू किया हमेशा वो यूनिफॉर्म में होते थे, लेकिन आज ये पूरी तरह से भगवा में नजर आ रहे हैं। ऐसा क्या हो गया सर आप, मतलब यूनिफॉर्म से सीधे इतना बड़ा बदलाव आ गया आपकी जिंदगी?
देखिए, ऐसा ये सवाल है जिसको कई बार कई लोगों ने पूछा है, कई बार इसका मैंने जवाब भी दिया है। अगर इसका आध्यात्मिक जवाब दूं तो देखिए, आदमी की चेतना के तीन स्तर होते हैं। एक होता है तमोगुणी स्तर, एक होता है रजोगुणी उत्कर्ष, एक होता है सतोगुणी चेतना का स्तर। तो तीनों में आदमी का परसेप्शन अलग होता है, उसका वैल्यूज उसके अलग होते हैं, उसका बिलीफ सिस्टम अलग होता है, और जैसा आदमी का परसेप्शन होगा वैसा ही उसका बाहर माने एक्शन होगा, रिएक्शन होगा, उसका रिस्पॉन्स होगा। तो वो जो था मेरा पास्ट है, मैं पुलिस ऑफिसर था, ठीक है, वो रजोगुणी चेतना का उसमें उत्कर्ष होता है। जब पुलिस ऑफिसर था तो पुलिस ऑफिसर के रूप में मैं अपने दायित्वों का कुशलतापूर्वक निर्वहन किया। मतलब मेरा कोई शत्रु भी है तो ये नहीं कह सकता है कि I was a failure officer, तो ये नहीं कह सकता है।
नहीं, इसमें तो कोई शक नहीं है कि आप एक कामयाब अधिकारी रहे हैं, लेकिन राजनीति में अभी आप एंट्री मारने ही वाले थे, तब तक आपको जोर का झटका लग गया। उसका असर तो नहीं है कि फिर आपको इस तरह से बाबा बन जाना पड़ा?
एकदम आपका कहना सही है। राजनीति में मेरी एंट्री हुई कहाँ, एंट्री होने के पहले ही झटका लग गया।
किसने दिया झटका? नीतीश कुमार ने?
नहीं नहीं, देखिए ये सब नहीं, नहीं नहीं, ये ये मेरे मुंह से नहीं उगलवा सकता कोई।
उन्हीं के कहने पर तो आपने छोड़ा था ना, पहले ही आपने रिटायरमेंट ले लिया।
मैंने आज तक किसी को इसके लिए दोषी नहीं माना है। मैं मानता हूं डेस्टिनी आदमी की होती है। मुझे उधर जाना ही नहीं था, मेरी नियत नहीं थी, क्योंकि मैं ये मानता हूं कि राजनीति में जाने के लिए जितनी क्वालिटीज आदमी में होनी चाहिए वो सब मेरे में नहीं है। जितना धीरज चाहिए, जितना पेशेंस चाहिए, जितना मेहनत करने की
इतना अच्छा भाषण तो आप देते हैं नेताओं की तरह ही, यार आप कह रहे हैं राजनीति में जाना नहीं था।
नहीं, केवल भाषण देने से नेता थोड़े आदमी, नेता तो महान होते हैं, उनके अंदर महान गुण होते हैं, उनके अंदर त्याग होता है, तपस्या होती है, शील होता है, संस्कार होता है, जीवन का अनुशासन होता है, संघर्ष करने की जिजीविषा होती है। उतना सब मेरे में नहीं, इसलिए मैं भगवान की शरण में आ गया और मैं आकर के बहुत खुश हूँ।
ये सारी चीजें तो ठीक है, लेकिन आपको बताना तो पड़ेगा ना। अल्टीमेटली अगर आप अ- अध्यात्म का जीवन भी जी रहे हैं तो जनता के लिए ही, खुद के लिए भी, और आम लोगों को आप प्रवचन भी करते हैं। लेकिन अ, ये जो बदलाव आया है उसके पीछे की वजह क्या है, लोग ये जाना, क्योंकि सैंतीस अड़तीस सालों तक जिसने यूनिफॉर्म पहनकर बिहार जैसे राज्य में अपनी सेवा दी हो, जहां पर इतना अ, ब- क्रिमिनल अ, के केसेस को हैंडल करना, वहां पर इतने बड़े पद पर रहना, अगर वो डीजीपी इतना बड़ा बदलाव अपनी जिंदगी में लेकर आते हैं तो फिर आपको बताना पड़ेगा ना कि क्या वजह रही कि आपने बदल लिया।
अच्छा ये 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 बताओ चित्रा, उसी सवाल का मैं भी जवाब जवाब बोलूं। अच्छा ये बताओ, क्या मैंने कभी झूठ बोला या किसी से छुपाया कि मैं राजनीति में जाना चाहता था? नहीं। मैंने अनाउंस किया कि मैंने वीआरएस लिया, अनाउंस किया कि वीआरएस लिया, पॉलिटिक्स ज्वाइन किया, अनाउंस करके ज्वाइन किया, राजनीति में जाना चाहता हूं, अनाउंस किया कि जाना चाहता हूं, एमएलए एमपी बनना चाहता हूं, अनाउंस किया कि बनना चाहता हूं। मैंने कुछ छुपा के तो नहीं किया। अब मुझे सफलता नहीं मिली, इसमें मैं, मैं मेरा क्या दोष है?
नीतीश कुमार पिछड़ों के बड़े नेता हैं, आपको ब्राह्मण नेता बनाकर, अगड़ों के नेता बनाकर ज्वाइन कराने का वादा किया था। ये बात तो सच है कि ये बात गलत है?
ये आपको किसने कहा? आपको नीतीश कुमार जी से अगर बात हुई हो तो मैं नहीं जानता।
ये तो आप बताएंगे ना, कंफर्म तो आप करेंगे ना, इस तरह की खबरें रही हैं लगातार।
हाँ, नहीं, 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 चित्रा, लगता है कि आपको माननीय नीतीश कुमार जी से बात हुई है। हमारे उनकी बात तो बस हमारे उनके बीच ही रहेगी, वो आपको हम नहीं बता सकते। लेकिन हम सिर्फ इतना बता सकते हैं कि मैं शायद योग्य नहीं था राजनीति के लिए, क्योंकि वो तो बड़े जो भी नेता हैं वो तो समझते हैं ना किसमें क्या संभावना है।
अब योग्यता तो चुनाव के ठीक पहले आ जाएगी ना, 25 में चुनाव होना है, 24 में लोकसभा का होना है, तो फिर मतलब जाना है उधर बाबा बनकर कि आपको लग रहा है कि नहीं राजनीति के लिए अब बिल्कुल हो गया राम राम?
चित्रा, आप London में मेरा इंटरव्यू ले रहा ले रही हैं और मैं आपको ईमानदारी से कह रहा हूं कि मैंने हजारों इंटरव्यू दिए होंगे तीस वर्ष में, मेरे जीवन का सबसे कठिन इंटरव्यू आज आप ले रही हैं। इतने स्मार्टनेस के साथ आप सवाल कर रही हैं और मेरे को घेरने की कोशिश कर रही हैं। मुझे राजनीति में नहीं चित्रा, मुझे चित्रा राजनीति में जाकर मैं क्या करूंगा, मैं बताऊं।
आप घेर नहीं रहे हैं ना, परेशानी ये है आप छिपा ले जा रहे हैं बात को। नेता बनेंगे, विधायक, मंत्री बनेंगे और क्या।
नेता बन जाऊंगा, ठीक है, बन जाऊंगा। Individually I can gain a lot, social whatever, लेकिन इससे क्या बदलाव राजनीति में मैं, मेरे जाने से आ जाएगा? मैं बड़ा खुश हूं, जहां हूं बड़ा खुश हूं। देखो आज मेरी दस देशों में कथाएं यहां से लग गई। आया प्रदीप जी हैं, ये दे ध्रुव भैया हैं, ये मलिक जी देखिए जम्मू कश्मीर के हैं, अकबर अली मलिक हैं। मेरे खाने पीने रहने फूडिंग लॉजिंग सारा पैसा सारा खर्चा ये लगा रहे हैं।
तो अब आप विदेशों में प्रवचन कर रहे हैं, मतलब विदेश अलग-अलग देशों में जाकर वहां पर प्रवचन।
नहीं, मैं दे हमारे ये दस हमारे मॉरिशस में कार्यक्रम लगे हैं, अमेरिका में लगे हैं, कनाडा में लगे हैं, सिंगापुर में लगे हैं, दुबई में लगे हैं, स्कॉटलैंड में लगे हैं, इंग्लैंड में तो आकर के यूके में मैं पंद्रह दिन से प्रवचन ही कर रहा हूं। सनातन धर्म की ध्वजा को पूरी दुनिया में फहराना है।
और लोगों के बीच में पॉजिटिव एनर्जी को बिखेरना है। मैं जात की बात नहीं करता, मैं मजहब की नहीं बात करता, मैं किसी को गिराने उठाने की बात नहीं करता, मैं किसी की निंदा स्तुति की बात नहीं करता। मैं तो आम जीव माने मनुष्य मात्र के कल्याण के लिए सनातन धर्म का जो संदेश है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मां कश्चित् दुर्भाग भवेत्, समस्त जीव का उत्थान हो, कल्याण हो और भारत का नाम पूरी दुनिया में विश्व गुरु के रूप में फिर से उभरे, मैं उसके लिए काम कर रहा हूं।
संस्कृत में आपने छात्र जीवन में पढ़ाई की तो उसका फायदा भी मिल रहा है अब, मतलब संस्कृत के शब्दों के हिसाब से श्लोक पढ़ना और बाकी चीजों को बताना बाबा जी बनकर, तो मतलब आप एक मॉडर्न बाबा भी हो गए ना, आप तो एक मॉडर्न बाबा हो गए ना।
अरे बाबा, अरे चित्रा, च, च, चित्रा देखो, अरे मैं मॉडर्न, मैं तो जन्मजात बाबा हूं, ब्राह्मण के घर में पैदा हुआ, मेरे बाप अनपढ़ थे, मेरी माँ अनपढ़ थी, मेरे ग्रैंडफादर दादाजी अनपढ़ थे, मेरी दादी अनपढ़ थी। अपने खानदान में पहली बार पहला आदमी जो स्कूल में गया वो भी आठ साल की उम्र में। They survive in the system for more than 35 years, that means you have certainly compromised somewhere. कोई भी नहीं कह सकता कि मैंने जीवन में कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। System will throw you out. अभी मैं सिस्टम से बाहर हूं, बड़े आनंद का समय है, बहुत ही शांति का समय है, मैं उस कचड़े पचड़े में पड़ना भी नहीं।
बिहार छोड़ दिया।
बिहार तो कब का छोड़ दिया, बिहार में नहीं रहता हूं मैं, अयोध्या में रहता हूं, मंदिर में रहता हूं, चौकी पर सोता हूं, कंबल पर सोता हूं, खिचड़ी खाता हूं, पैदल चलता हूं, रिक्शा पर चलता हूं, टेम्पू पर चलता हूं, कोई भी अयोध्या में देख सकता है मुझको। दिल्ली में टेम्पू पर चलता हूं, साइकिल पैदल, यहाँ London में दस दस किलोमीटर, जबकि हमारे मित्र सब लोग ये दो दो तीन तीन करोड़ की गाड़ियां देखिए बाहर रखे हुए हैं मेरे लिए। ये मलिक साहब हैं, ये कबर मलिक।
इसीलिए तो कह रहे हैं ना कि आप मॉडर्न बाबा हैं, इसीलिए जो करोड़ों की गाड़ी में चलेगा वो तो मॉडर्न बाबा ही हुआ।
लेकिन मॉडर्न व्यवस्था में तुमको क्या ऑब्जेक्शन है? अरे गांव का ऐसा जो बरगद के पेड़ के नीचे खटिया पर गुरुजी बैठ करके पढ़ाते थे, जमीन में हम लोग बैठ कर पढ़ते थे, न हिंदी आती थी न अंग्रेजी आती थी, पूरा खानदान अनपढ़। और वो उस घर से बच्चा निकल करके अगर अंग्रेजी बोलने वाला London स्कॉटलैंड में अंग्रेजों को आ, आ, कथा सुनाने वाला मॉडर्न बाबा बन गया, तुमको ताली बजानी चाहिए और मेरी पीठ थपथपानी चाहिए।
अब चलते चलते क्या सुनाना चाहेंगे? जब आप प्रवचन करते होंगे तो भजन कीर्तन ये सारी चीजें क्या सुनाना चाहेंगे हमारे दर्शकों को आप?
किसी भी आदमी को अपने पद का, अपने ऐश्वर्य का, पैसा का, पोस्ट का गरूर नहीं होना चाहिए। कल मैंने London की सड़क पर एक करोड़पति आदमी को भीख मांगने दे, मांगते हुए देखा, सड़क पर तीन महीना सो रहा है। प्रदीप जी गवाह हैं और हमारे ये हाँ? अनुरंजन भैया गवाह हैं। किसी को ये पद आपका अस्थाई नहीं है, कुर्सी आपकी अस्थाई नहीं है, पोस्ट आपका अस्थाई नहीं है, ऐश्वर्य आपका अस्थाई नहीं है। जब तक आपका पहले जन्म का या इस जन्म का पुण्य संचित है तभी तक उस ऊंचाई पर हो। जिस दिन पुण्य क्षीण होगा धड़ाम से गिरोगे। इसलिए आदमी को विनम्र रहना चाहिए।
किसी नेता के लिए कह रहे हैं आप?
नहीं, मैं संपूर्ण जीव मात्र के लिए कह रहा हूं।
मोदी जी कैसा काम कर रहे हैं इंडिया?
नहीं, मोदी जी, देखो इस तरह के जाल में सब नेता जो जहां अच्छे कर रहे हैं, व्यक्तिगत रूप से तो मैं मोदी जी का प्रशंसक हूं शुरू से। यही ना जानना चाहते थे कि खींच के निकालने की भाई क्या है।
पूछ रहे हैं अच्छा काम कर रहे हैं, कैसा काम कर रहे हैं?
मोदी ने पूरी दुनिया में, आप अकबर अली साहब यहां बैठे हुए हैं, मुसलमान हैं, कश्मीर के हैं, कल मोदी जी के बारे में वो क्या कह रहे थे, माइक करो उनके सामने पूछो। बोल रहे थे कि कश्मीर में हमारे पास जैसे सोना का अंडा होता है, सोने का हीरा घर में रखा हो, न बेच सकते न खा सकते। वो कह रहे हैं कि 370 लाने के बाद आज वहां स्थिति ये है कि विकास हो रहा है, अपार्टमेंट्स बन रहे हैं, जमीन बिक रहा है और इकोनॉमिक एक्टिविटीज। मैं अपनी बात नहीं, मैं वो जो बोल रहे थे मैं तो उनसे रिएक्शन ले रहा था। मोदी देश का किसान है,
मोदी जी देश के सामने अच्छा काम कर रहे हैं, बुलाएंगे फिर चुनाव के लिए तो आप मोदी जी के कहने पे चले जाएंगे।
बिल्कुल। ये तो आप अपने में, मैंने राजनीति नहीं करना है, मेरे मुंह से क्यों निकालते हो? नरेंद्र मोदी देश,
भगवा भगवा तो आपने धारण ही कर लिया ना।
देखो मैं उस तरह का हिंदू नहीं हूं जो काटो मारो की बात करता हूं, मैं सांप्रदायिक सद्भाव की बात करता हूं। ये हिंदुस्तान जो है ना, ये हिंदुओं का है, मुसलमानों का है, सिख ईसाई सारे जो इस मुल्क में रहते हैं सब हिंदुस्तानी हैं, सब हिंदू हैं। और ये हवा सबकी है, आसमान सबका है, धरती सबकी है। मैं तो सांप्रदायिक सद्भाव की बात करता हूं, प्रेम की बात करता हूं। सारे जात मजहब के लोग एक से एक कंधे से कंधा मिलाकर चलें, सबका साथ सबका विकास।
बीजेपी का रंग तो पूरी तरीके से दिखाई दे रहा है, लेकिन अब चलते चलते जो जिस अंदाज में आप लोगों के बीच जाते हैं एक संत बनकर, उस अंदाज में चलते चलते हमारे दर्शकों के लिए कुछ
मैं यही कहता हूं, देखो आदमी को हमेशा पॉजिटिव एनर्जी,
कुछ भजन वजन सुनाते हैं आप?
हम बहुत जानते हैं, हम भोजपुरी में सुना देंगे।
तो अब सुनाइए ना दर्शकों को। आप भोजपुरी सुनाइए हिंदी में जिसमें
अरे केहू न काम आई तब राम काम आई हैं, संग छोड़ दी सभे त, संग छोड़ दी सभे त, आपन उहे बनई है, केहू न काम आई तब राम काम आई है, केहू न काम। उन्हीं ठाकुर की कृपा से आज मेरे जैसा नाचीज आदमी, मामूली आदमी, सड़क छाप आदमी, गरीब का बेटा, मजदूर का बेटा, किसान का बेटा, देखो उसी ठाकुर की कृपा से आज London में, स्कॉटलैंड में और अमेरिका में और जापान में और जर्मनी में प्रवचन करता हुआ घूम रहा है।
एक और बस अब चलते चलते एक और एक बस जो आपका पसंदीदा हो।
और क्या सुना दो बता?
एक दिन मिट जाएगा माटी के मोल, जग में रह जाएंगे प्यारे तेरे बोल। ला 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 ला, ज्योति से ज्योत जगाते चलो, ज्योत से ज्योत जगाते चलो, प्रेम की गंगा बहाते चलो। हम तो मोहब्बत का पैगाम लेकर दुनिया में निकले हैं चित्रा, मोहब्बत का पैगाम सारे लोगों के लिए एक ही पैगाम, प्रेम से रहो, मिल के रहो, और जहां भी रहो गर्व से बोलो कि हम हिंदुस्तानी हैं।
पूर्व डीजीपी साहब इस वक्त मोहब्बत का पैगाम दे रहे हैं। अब 2024 या 2025 के लिए इनके लिए मोहब्बत का पैगाम कौन सी पार्टी की ओर से आता है, इस पर लगातार रहेगी हमारी नजर। पहले आप उनको यूनिफॉर्म में देखते थे, खाकी वर्दी में देखते थे, एक अलग रौब में देखते थे, अब ये संत की भूमिका में लोगों के सामने हैं। Chitra Tripathi, London, आज तक।